चलो गीत कविता जी कह रही है टेंथ कर लो, चलो टेंथ कर लेते हैं भाई। A 280 metre train is moving at a speed of 80 kilometre per hour. ये हो गई भाई ट्रेन की लंबाई कितनी है भाई? 280 मीटर, करेक्ट, सही बात है, ठीक है। Moving at a speed of 80 kilometre per hour, कितनी स्पीड से चल रही है? 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, ठीक है जी। अगला, how much time will it take to pass a bridge that is 120 metre long. अब ब्रिज की लंबाई कितनी है भाई? 120 मीटर। कितनी लंबाई है ब्रिज की? 120 मीटर। तो इसको ब्रिज को कहाँ बनाते हैं मैं बता देता हूँ। इस ब्रिज को हम इस साइड सही दिख रहा हो तो इस साइड बना देते हैं। ये हो गया ब्रिज आपका। ब्रिज की लंबाई कितनी है? 120 मीटर, ठीक है। सबको सही दिखाई दे रहा है? Clearly visible, thank you, thank you Kavita ji, clearly visible है तो बहुत अच्छी बात है। तो भाई देख लो स्पीड क्या है, 80 किलोमीटर पर आवर। इसकी लंबाई कितनी है ट्रेन की? 280 मीटर। पुल की लंबाई कितनी है? 120 मीटर। पूछ क्या रहा है कितनी देर में क्रॉस कर देगा? तो जल्दी से कुछ लोग ट्राई करेंगे, कुछ लोग क्या सभी लोग ट्राई करेंगे, वो लोग ट्राई करके देख सकते हैं जो आज नए जुड़े हैं वो भी ट्राई कर लो भाई, जल्दी ट्राई करो, फिर हम बताते हैं कि क्या करना चाहिए। कविता जी ने तो ट्राई कर लिया, बाकी लोगों ने, और मैं क्वेश्चन भेजता हूं तो फिर एक दो लोगों के ही डाउट्स क्यों आते हैं, बाकी लोगों के क्यों नहीं आते भाई? या तो सबको सब कुछ आ रहा है या नहीं आ रहा, मामला कुछ तो है। चलिए कोशिश करते हैं सोल्व करने की। ओके तो देखिए भाई 120 मीटर इसकी पुल की लंबाई, 280 मीटर ट्रेन की लंबाई, कितनी देर में क्रॉस करेगा? तो सभी लोग ध्यान देंगे कि क्रॉस करेगी ट्रेन तो ये सिरा और ये सिरा इस दोनों के मिलेंगे, माने क्रॉस कर कितनी डिस्टेंस क्रॉस करनी है इन्होंने भाई, ये पूरी डिस्टेंस क्रॉस करनी है कि नहीं करनी है बताओ, ये बात बताओ। पुल को क्रॉस करने के लिए पुल की लेंथ तो क्रॉस करनी ही पड़ेगी, ठीक। और जब वो गाड़ी जो है, रेल जो है, पुल को क्रॉस कब करेगी पूरा? जब गाड़ी अपनी लेंथ भी क्रॉस कर ले यहां से, टक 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 टक, गाड़ी की भी जो लेंथ होगी वो भी तो पूरी क्रॉस होनी चाहिए। ऐसा थोड़ी है कि इंजन क्रॉस हो गया तो पुल क्रॉस हो गया, नहीं ना, गाड़ी पूरी लेंथ क्रॉस होनी चाहिए। तो पूरी लेंथ क्रॉस होने के लिए क्या चाहिए भाई? इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस दोनों का जुड़ जाएगा कि नहीं, बताओ जल्दी बताओ, यस और नो। ठीक है, 280 और 120 लिख दिया है जी 400। ठीक है भाई, 28 और 12 होते हैं 40।
आप लोगों ने 120 और 280 नहीं देखना है एग्जाम में, आपने क्या देखना है, इसकी जीरो हटाओ, इसकी जीरो हटाओ, क्या देखना है, 28 और 12, तो 28 और 2 होते हैं 30, 10 और जुड़ जाएंगे तो 40, इसका मतलब 400 हो गए, ठीक है। तो ऐसे माइंड में कैलकुलेशंस करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। लेंथ हो गई भाई 400 मीटर, इस बात में कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अब देखो हमारे पास जो डिस्टेंस है किसमें है भाई, मीटर में, स्पीड जो है वो किसमें है भाई, किलोमीटर में। आंसर किसमें पूछ रहा है भाई, सेकंड में। इसका मतलब हमें इसको किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में। और मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए कल ही बताया था क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बताओ भाई? हम्म, पांच बटे अठारह से कर दें, ठीक है भाई, क्योंकि बड़े से जा रहे हैं छोटे पर, तो इसलिए छोटा रहेगा ऊपर, ठीक। तो पांच बटे अठारह ये हो गया। चलिए भाई अब बताओ, कोई कहीं कुछ कट पिट रहा है तो काट पीट लेते हैं। चार सौ बटे अठारह आ गया। चलिए चार सौ बटे अठारह, क्योंकि हमारी नीचे लेंथ भी 400 है, ये भी 400 है, तो कहीं कोई टेंशन बची ही नहीं भाई, इसको तो चार सौ बटे अठारह ही रखो, काटने की भी आवश्यकता नहीं है। तो अभी देखो जी, हमसे क्या पूछा है, टाइम। टाइम क्या होता है जी, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है कि नहीं? यहीं से आया है भाई, यहीं से आया है। Distance is equal to speed into time. तो टाइम निकालेंगे तो स्पीड चली जाएगी उधर, इसके नीचे आ जाएगी, तो time is equal to distance upon speed. Distance हमारा कितना है 400, स्पीड कितनी है भाई 400 बटे अठारह, तो 400 ये रहा और 18 बटे में है तो ऊपर जाके गुणा में हो जाएगा, तो ये दोनों कट जाएंगे। आंसर क्या आ गया भाई, 18 मीटर पर सेकंड, नहीं वो तो स्पीड हो जाता है, तो 18 सिर्फ क्या बचा हमारा, सेकंड बच गया, ठीक है। टाइम निकाल रहे हैं तो 18 सेकंड हो गया हमारा आंसर। तो ये बात सबको क्लियर हुई कि नहीं? अच्छा, कविता जी कह रही है 18 नोट इन ऑप्शन, कोई बात नहीं, बड़ी अच्छी बात है, हम विद्वान हैं, बुक महान नहीं है, <laughs> ठीक है। इंसान से ही गलतियां होती हैं, तो ये टाइपिंग एरर या कहीं कुछ एरर हो गया होगा बुक में, तो घबराने की कोई बात नहीं है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए। आंसर तो मैंने कहा ना, ऑप्शन तो आपको पेपर में भी गलत मिल जाता है, क्वेश्चन पेपर जो आपका आएगा उसमें भी एनटीए कई बार गलत या मिसप्रिंट या कुछ ऐसा दे देती है। तो चलिए, बात समझ में आई सबको? समझ में आई कि नहीं आई? कौन कौन रह गए जिनको समझ में ना आई, तुरंत बता दो।